तो दोस्तो जल्दी से करते हैं बॉक्स की सील को कट और निकालते हैं अपना DSLR कैमरा बाहर तो यहाँ पर दोस्तो DSLR के बॉक्स के साथ में उपर की तरफ आपको मिल जाता है एक बैक जो की टेपिंग करके अटैच किया हुआ है यहाँ पर तो इसकी सील को जल्दी से ओपन कर लेते हैं दोस्तों और बैक में देखते हैं हमें और क्या देखने को मिलता है तो बैक के अंदर दोस्तों आपको एक डिवाइडर मिल जाता है और साथी क्विक यूजर गाइड भी बढ़ते हैं मेन कंटेंट की तरफ बॉक्स ओपन करने के के बाद दोस्तों आपको मिलता है यहाँ पर एक क्विक यूजर गाइड साथ में मिलता है एक स्ट्रैप स्ट्रैप के बाद दोस्तों एक और लेयर यहाँ पर हटाने के बाद आपको मिल जाता है 16GB का SD कार्ड कुछ और पेपर वर्क्स हैं यहाँ पर दोस्तों इसी के साथ साथ यहां पर आपके camera की battery आपको यहां पर मिल जाती है battery को charge करने के लिए यहां पर दोस्तो एक charging wire मिल जाती है साथ यहां पर kit lens है 1855 mm का इसके बाट जो last content है दोस्तो second last यहां पर है आपको battery को charge करने के लिए adapter अब भड़ते हैं दोस्तो अपने DSLR camera की तरफ तो सामने से ये कुछ ऐसा दिखता है दोस्तो नीचे की तरफ camera mount करने के लिए port दिया गया है उपर आपको flash का port मिल जाता है दोस्तो सामने की तरफ आपको LCD screen और कुछ जरूरी buttons मिल जाते हैं नीचे आपको battery लगाने के लिए slot और SD card slot मिल जाता है और camera के दूसरी तरफ दोस्तो आपको 2.5 mm jack, micro mini USB port और HDMI port मिल जाते हैं इसी के साथ साथ दोस्तो यह सारा material आपको camera के अंदर मिलता है जहां पर back camera strap charging wire बैटरी एस्तिकार और lens मिल जाता है अब जन्दी से दोस्तो करते हैं lens को इस camera के ऊपर assemble और करके दिखाते हैं आपको एक बहुत ही शांदार सी photo capture तो lens को फिट करना बहुत असान है दोस्तों आप इसको slot में लगा कर इसको हल्का सा घुमादें आपको पता सल जाएगा कि lens जो हो फिट हो चुका है अब जरूरी चीजें जैसे कि आपकी battery और SD card को लगा लेते हैं तो दोनों ही चीजें अपने slot में बहुत परफेक्टली फिट हो जाएंगी दोस्तों के पुश करके आपको इसे बंद करना है और स्विच से camera को on करने के बाद में आपको simply first image जो हम अपने टेबल की capture कर लेते हैं दोस्तों तो दोस्तों यह था Canon का 1500D DSLR जो की 30,000 के बजट म एक बहुत ही अच्छा DSLR camera है तो उमीद करता हूं दोस्तों आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी और इसी तरह की वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों इसको like करना ना भूले